श्री गनेशाय नमहा नमशकार दोस्तों ये राशी फल चंद्र राशी पर आधारित है चंद्रमा मन का कारक है हमारे मन पर जो भी उथार चड़ाव आते है वो चंद्रमा की स्तिधी ले कर आती है और इस वज़े से चंद्रमा की पोजिशन हमारे रोज की जीवन को बहुत ज परिणाम ला रहे है दोस्तों इस दिन चंद्रमा आपकी कुंडली में बारवे भाव में रहेंगे दोस्तों बारवे भाव में चंद्रमा का होना अच्छा नहीं होता है अगर आप विदेश में रहते हैं विदेश में बिजनेस करते हैं नोकरी करते हैं तो आपके लिए य विदेश से दन कमाने के अच्छे मोखे आपको इस समय में मिल सकते हैं जो स्टूड़न्स पढ़ाई के लिए विदेश जाना चाहते हैं उनकी इच्छाय भी पूरी हो सकती हैं विदेश से आपको हर तरह का लाब इस समय में मुम्किन हैं लेकिन बाकी चेत्रों में लाब होन की संभावना काफी कम रहेगी क्योंकि इस दिन सुबह से ही आलस से से घिरे रह सकते हैं काम करने की गती धीमी रहेगी हर काम में रुकावटी नजर आ सकती है इस दिन आपका मन भी परेशान रहेगा किसी प्रकार का टेंशन भी आपको इस समय में सता सकता है इस समय में जरूर बरते कही पर भी लापरवाही ना दिखाए अगर हो सके तो यात्राय कुछ समय के लिए टाल दे तो ज्यादा अच्छा रहेगा व्यापारियों को काम में रुकावटे नुकसान होना और पैसे फसने की संभावना इस समय में बन रही है आज कोई भी महत्वपूर्ण निरने ना ले कोई नया निवेश बिलकुल ना करे इस समय में किसी पर भी भरोसा ना करे काजिकार रवाई या समल कर सोच समझ कर ही करे नोकरी करने वालों के लिए भी ये समय अनुकूल नहीं है कारिक्षेत्र में वाद विवाद हो सकते है काम में मन भी नहीं लगेगा इ इस दिन दामपत्य जीवन में अशान्ती रहेगी, पती-पत्नी के बीच नोक-जोक हो सकती है, इस समय में हर काम में आपको सतर्प रहना होगा, किसी और के जगड़े से भी थोड़ा दूर ही रहेगा, नहीं तो आप उसमें फच सकते है, घर-परिवार में अशान्ती का नहोती भी है, तो उसे बढ़ने ना दे, स्टुडन्स के लिए भी एस समय रुकावटों भरा नजर आ रहा है, किसी तरह की रुकावटे आ सकती है, पढ़ाई में मन नहीं लगेगा, मन भटक सकता है, इस वक्त अपने लक्ष पर केंदरित रहे और अपना प्रयास जारी र इस दिन आप अगर कववों को रोटी डालते हो, तो आप के लिए बहुत अच्छा होगा, जी हाँ, चाहे वो कववा रोटी खाए या ना खाए, आपको बस कववे के नाम के रोटी निकालनी है, किसी जरूरी काम से जाते वक्त, चांदी का सिक्का घर से ही साथ लेकर इन उपायों से मनचान रहेगा, कामों में आने वाली रुकावटी दूर हो सकती है और दिन बहुत अच्छा बन सकता है, साथ ही दोस्तों मंदिर में जाकर भगवान का दर्शन करें और एक रुपए का सिक्का मंदिर के मुख्य गुलक में जरूर डाले, सुबे अगर आप तहलने जाते हैं तो इसका बहुत अच्छा परिणाम आपको देखने को मिलेगा, तो शरीर को ऑक्सिजन तो मिलता ही है, साथ ही दोस्तों नेचर में हिलिंग पावर्स होते हैं, उस वज़े से हमारी एनरजी में चेंजिस आते हैं, जो भी ग्रहों की निगेटिव इफेक् योगा करें, एक्जरसाइज करें, इस दिन अगर आप पीले रंग का इस्तेमाल करते हैं, तो आपके लिए अच्छा रहेगा और तीन अंक इस दिन आपके लिए लखी साबित हो सकता है, दोस्तों ये राशी फल चंद्र राशी पर आधरित है, कभी-कभी हमारी परसनल कु पोजिशन कुछ इस तरह की होती है, कि आपके राशी फल परेणाम में बदलाव दिख सकता है, इसलिए राशी फल को एक मार्गदर्शन के तोर पर लिया जाए तो ज्यादा अच्छा रहेगा, दोस्तों सभी राशी के लोगों के लिए जीवन में आगे बढ़ने के लिए कुछ जरूरी बाते वीडियो में आगे बताई गई है, तो वीडियो आगे जरूर देखे, नमस्कार दोस्तों, व्यक्ती को अपने जीवन में सफल होने के लिए मेहनत के साथ साथ भाग्य का साथ होना भी बहुत ही आवश्यक होता है, अगर व्यक्ती का भाग्य उसका प्राप्त होती है, परन्तु कई बार ऐसा देखा गया है कि व्यक्ती के जीवन में कई ऐसी घटनाए घटित होती है, जिसकी वजह से उसको बहुत सारी परिशानियों का सामना करना पड़ता है, और इस स्थिति में व्यक्ती को बिलकुल भी समझ नहीं आता कि ऐसा क्यों हो जो हमारे भाग्य को प्रभावित करती है, हमारे जीवन को प्रभावित करती है, और उन चीजों के आसपास होते हुए भी हमें वो चीजे नजर नहीं आती, वह चीजे हमारे चारो तरप एक अजीव सा घेरा बना कर रखती है, परन्तु हम उसको नहीं देख पाते, इन ची पूरी तरे से कंगाल हो सकते हैं अगर आप कही बहार से आते हैं और अपने जूते चपल इधर उधर कही भी उतार देते हैं तो ये अशुब होता है क्योंकि इधर उधर जूते चपल उतारने की आदत की वज़े से आपको अपने जीवन में आगे बढ़ने में रुकावटे उत्पन होती है इससे उन्नती में बाधा आती है इसलिए आप अपने जूते चपलों को उनकी जगय पर ठीक प्रकार से रखे दोस्तों काफी लोगों को इस तरह की आदत होती है कहीं से भी बाहर से आते हैं कहीं भी जूते चपल फेक देते हैं कहीं पर भी उतार देते हैं चीजों पर ध्हान देना बहुत जरूरी होता है और जूते चपल हमारी जीवन को बहुत ज्यादा प्रभावित करते हैं दोस्तों ध्यान रखें जूते चपल हमेशा साप सुत्रे रखे और उनको उनकी जगए पर रखे उनके लिए एक स्थान बनाए उस स्थान पर रखे अगर कोई व्यवस्था उनके लिए की है तो बहुत ही अच्छी बात है वहाँ पर उने रखे साप सुत्रा रखे जूते चप्पलों को उनकी जगए पर कुछ इस तरह से रखे को वो देखने में भी अच्छी लगे अगर वो चीजे देखने में अच्छी लग रही है तो फिर उनसे निगेटिव एनरजी उत्पन होने की संभावना बिलकुल भी नहीं रहेगी तो दोस्तो इस बात का ध्यान जरूर रखे साथ ही दोस्तो एक और बात है जिस पर आपको ध्यान देना बहुत जरूरी होता है हमारे घर के चछत के उपर जिन चीजों का हमें काम नहीं होता है उन्हें हम घर के चछत के उपर रख देते हैं ऐसा करते करते देखेंगे तो घर के छट के उपर कबार जमा दिखता है जी हाँ जो चीजे हमें लगता है आगे जाके हमारे काम में आ सकती है वो हम घर के उपर रख देते हैं लेकिन वो चीजे तो काम में नहीं आती हमारे जीवन पर वो चीजे बहुती गहरा negative effect डालती है इसलिए हमारे घर के उपर का जो भी area है वो पूरी तरह से साप सुतरा रखे जी हाँ साप सुतरा रखना है और एक भी बिना काम की चीज हमारे घर के उपर नहीं रखनी है दोस्तों नहीं तो हम जीवन में मेहनत करते ही रहेंगे और हम जितना पास सकते हैं उतना नहीं पास सकेंगे क्योंकि ये चीजे हमें कही ना कही हमारे जीवन में पीछे रखेगी इस वज़े से घर के चछत को पूरी तरे से साप रखे, पूरी तरे से साप सुत्रा रखे, क्लीन रखे साथी दोस्तों हम हमेशा देखते हैं घर के उपर जाने के लिए जो सीडिया है उन सीडियों के नीचे जो जगा होती है वहाँ पर सामान हमेशा रख दिया जाता है वो जगाई ऐसी है कि सामान को खीची लेती है वहाँ पर आपको कुछ ना कुछ सामान मिलेगा ही जिन लोगों को पता नहीं है उनके घर आपको सामान मिलेगा ही लेकिन जिने पता है वो लोग हमेशा सीडियों के नीचे की जगए साप सुत्री रखते हैं और एक भी चीज वहाँ पर आपको नहीं मिलेगी क्योंकि अगर हम सीडियों के नीचे सामान रखते हैं तो हमारी उन्नती होना बहुत ही मुश्किल है जी हाँ सीडियों के नीचे कूडा कच्रा कबार अगर हम जमा करके रखते हैं कोई भी सामान रख देते हैं तो उस वज़े से मालक्ष्मी हम पर प्रसंद नहीं होती मालक्ष्मी हमारे घर में आने की संभावना बहुत ज्यादा कम हो जाती है तो दोस्तों इन चीजों पर ध्यान रखे हमारे घर की सीडिया होती है उनकी नीचे की जगा हमेशा साप सुत्री रखे क्लीन रखे साथी दोस्तों अगर आपके घर में ऐसी कोई चीज मोजूद है जिसका आपको काम नहीं है जैसे टूटे फूटे बरतन, आईना, तस्वीरे, इलेक्ट्रोनिक सामान, सोफा, कुरसी, टेबल, पलंग, घड़ी, जाड़ू, गमला इत्यादी तो आप इन सामानों को अपने घर से तुरंथी बहार निकाल दीजिए वरना इससे आपको बहुत बड़ी परिशानी हो सकती है आपको ये चीज़े कंगाल बना सकती है तो घर में ऐसी चीजों का मोजुद होना शुब नहीं माना गया है इससे धनकी देवी माता लक्ष्मी जी का प्रवेश घर में नहीं होता है इन चीजों से आपके घर में नकारात्मक उर्जा का संचार होता है और जिस वज़े से व्यक्ति को मानसिक समस्याओं का सामना भी करना पड़ता है व्यक्ति के मन में च्रिड़शेडा हट होती है और चोटी-चोटी बातों पर गुस्सा आने लगता है आप जो भी कार्य करते हैं उसमें आपका मन नहीं लग पाता है इस व्यक्ति का जीवन घर में मोजूद इन चीजों की वज़े से अंदकार में डूबने लगता है इसलिए आपको घर में बिना काम की चीजे कूडा कचिरा नहीं रखना है दोस्तों एक और खास बात है हमारे घर में मकडी का अगर जाला है तो वो बिल्कुल भी शुब नहीं है जी हाँ वो अशुब माना जाता है घर में मकडी का जाला होना अशुब है इससे आपके अच्छे दिन भी बुरे दिनों में बदल सकते है क्योंकि मकडी अपना जाल शिकार को फसाने के लिए बनाती है और अगर आपके घर में मकडी का जाला है तो इससे घर में नकारत्मक उर्जा का प्रभाव अधिक बनता है और वास्तु शास्त्र के अनुसार इससे सकारत्मक उर्जा का नाश होना शुरू हो जाता है और घर में नकारत्मक उर्जाब बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है इसलिए आप अपने घर को हमेशा साप सुत्रा रखे कम से गम एक महिने में अपने घर के हर कोने की साप सपाई जरूर करे दोस्तो मुख्य द्वार भी हमेशा साप सुत्रा रखे मुख्यदार, मुख्यद्वार को हमेशा सजाया जाता है क्योंकि मुख्यद्वार से ही हमारे घर में लक्षमी का प्रवेश होता है तो मुख्यद्वार को साफ सुत्रा रखे और सजा कर रखे तो बहुत अच्छा रहेगा इससे मानसीक रोग और घर की परिशानिया दूर हो जाएगी धन की कोई कमी नहीं रहेगी और इसके साथ साथ आएके नए स्तोत भी खुलने लगेंगे इसे के साथ और कुछ चीजे है जैसे टूटी फूटी जो भगवान की मुर्तिया होती है वो हमारे घर में नहीं रखनी चाहिए साथ ही जो भगवान के पुराने फोटो है जो जमा करके रखे हुए होते है तो दोस्तो वो चीजे नहीं रखनी चाहिए जो भगवान के फोटो या भगवान की मुर्तिया जो घर के मंदिर में है बस वहां तक सिमित है अगर आपके घर के शोकेस में भी वो मुर्थिया रखी है कुछ फोटो रखे थे उन्हें भी साफ करते रहना चाहिए जिन चीजों को हम मेंटेन नहीं कर पाते साफ नहीं रख पाते उन चीजों को घर से हटा देना ही आपके लिए अच्छा रहेगा साथी दोस्तो कुछ तसवीरे है जएसे डूपते नाव की तसवीर या फिर जगडे की तसवीर या फिर कुछ ऐसी तसवीरे होती है जो देखते ही हमें समझ में आ जाता है कि ये तसवीर negativity दर्शा रही है इस तरह की तसवीर भी आपको आपके घर में नहीं रखनी है जी हाँ इस तरह की तस्वीर लगाने से भी हमारे जीवर में उसी तरह की घटनाए गटित होना शुरू हो जाता है हर एक चीज हमारे घर की हम पर प्रभाव डाल रही है इस तरह के बदलाव आप आपके घर में जरूर करे धन्यवाद